हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है सितंबर की तेईस तारीख और आज की वीडियो में जिस टॉपिक में आपसे बात करने वाली हूँ वो सोलह से भी ज़्यादा ऐसे प्लांट हैं जिनकी कटिंग बड़ी आसानी से ग्रो हो जाती है। बिगनर इन्हीं प्लांट से अपनी बागवानी की शुरुआत कर सकते हैं। बिगनर तो बिगनर, जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं जिनको गार्डनिंग का शौक़ होता है वो भी बड़ी आसानी से इन प्लांट्स को अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिए और पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए मेरे चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं, अपने टॉपिक पे आते हैं। सोलह से भी ज़्यादा ऐसे प्लांट जो इजी टू ग्रो होते हैं। तो सबसे पहले नंबर पर जो प्लांट है वो बोलिवियन जू है फ्रेंड्स, देख रहे हैं आप, बहुत खूबसूरत प्लांट होता है। इसके लीव्स बहुत सुंदर होते हैं, हैंगिंग बास्केट के लिए परफेक्ट प्लांट होता है। और छोटी सी भी इसकी कटिंग आप लेकर ऐसे फेंक भी देंगे मिट्टी में तो वो बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। आप देख सकते हैं इसके पत्तों के पास जो नोड एरिया है वहाँ जड़ निकली होती है। ये, ये दिख रहा है फ्रेंड्स आप लोग को। ये ऐसे ही यदि कोई भी बच्चा इसको तोड़कर ऐसे मिट्टी में डाल देगा तो वो ग्रो हो जाता है। तो इजी टू ग्रो प्लांट होता है ये। और दूसरे नंबर पर जो प्लांट है वो टर्टल वाइन है। ये भी बहुत ही इजीली ग्रो होने वाला प्लांट होता है। कटिंग से तीन चार इंच की इसकी कटिंग ले लीजिए। इसके भी जो नोड एरिया होते हैं वहाँ रूट्स निकले होते हैं फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं आप। और हैंगिंग बास्केट के लिए परफेक्ट प्लांट होता है। जितने भी मैं आपसे अभी प्लांट शेयर करूँगी वो सारे आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं और अपने घर को बहुत खूबसूरत लुक दे सकते हैं। और ये देखिए ये और टर्टल वाइन, इसको मैंने हैंगिंग बास्केट में लगा रखा है नीचे पोर्च में। और देखिए ये रूट्स आपको दिख रहे होंगे। तो इसको भी बड़ी आसानी से ग्रो किया जा सकता है कटिंग के माध्यम से। तो बिगनर ज़रूर इस प्लांट से अपनी बागवानी की शुरुआत कर सकते हैं। बहुत खूबसूरत प्लांट होता है, कम पानी और कम धूप में चलने वाला प्लांट होता है ये। और जो अगला हमारा प्लांट है वो बेबी टीयर्स का प्लांट है। ये भी बड़ी आसानी से कटिंग से लगने वाला प्लांट है। हैंगिंग बास्केट के लिए ये भी परफेक्ट प्लांट होता है, आप देख सकते हैं। और छोटा बच्चा भी इसको लगा सकता है। बागवानी की शुरुआत करने वाले इस प्लांट से अपनी बागवानी की शुरुआत कर सकते हैं। छोटी सी कटिंग आप तोड़ लीजिए और मिट्टी में दबा दीजिए तो आपका प्लांट तैयार हो जाएगा। इसको भी यदि हम क्यारी में तोड़कर फेंक भी देते हैं फ्रेंड्स बारिश के दिनों में तो ये बहुत जल्दी उग जाता है। तो ज़रूर इस प्लांट को आप भी लगाएं, बड़ी आसानी से लगने वाला प्लांट होता है और ज़्यादा केयर की भी ज़रूरत नहीं होती इस प्लांट को, ज़्यादा फर्टिलाइज़र भी नहीं चाहिए होता। और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये। तो आप ज़रूर इस प्लांट को ग्रो करें।
और छोटे-छोटे बॉटल्स में भी ये बहुत अच्छे से चल जाते हैं, आप देख सकते हैं। और अगला जो प्लांट है वो मेरा सबसे फेवरेट हैंगिंग बास्केट वाला प्लांट है, टेंगल हार्ट। सबसे जो ज़्यादा मुझे पसंद है हैंगिंग बास्केट में लगाने के लिए वो यही प्लांट है टेंगल हार्ट का। और आप देख सकते हैं मैंने लगाया हुआ है और इसकी कटिंग भी दो तीन इंच की बड़ी आसानी से चल जाती है। लीव से भी ये प्रोपोगेट हो जाता है, यहाँ तक कि ये बीज से भी अपने आप प्रोपोगेट होते रहता है। इसके सीड गिरते रहते हैं ज़मीन पे और नए नए प्लांट्स बनते रहते हैं। आप देख सकते हैं ये एक लीटर वाला जो बॉटल आता है कोल्ड ड्रिंक का, उसको मैंने दो हिस्से में कट करके दोनों तरफ इस प्लांट की कटिंग लगा रखी थी। और आप अभी देख सकते हैं फ्रेंड्स ये कितना बढ़िया ग्रोथ कर रहा है। इसके भी नोड एरिया में रूट्स निकले होते हैं और ये भी बड़ी आसानी से कटिंग से लग जाता है। देखिए कितना खूबसूरत लगता है। और बहुत कम पानी चाहिए इसको, क्योंकि इसके पत्तों में पानी जमा रहता है। और साथ ही इसको धूप भी कम चाहिए, एक आध घंटे की सुबह की धूप मिले ऐसे जगह पर रखेंगे तो आपका प्लांट बहुत हेल्दी रहेगा और ग्रीन लुक देगा। धूप में यदि रहेंगे तो इसके पत्ते थोड़े से येलो हो जाएंगे और छाए में रखेंगे सेमी शेड में तो यह प्लांट बहुत अच्छा चलेगा। देख सकते हैं कितना खूबसूरत, मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है यह प्लांट टेंगल हार्ट। तो आप इस प्लांट को ज़रूर लगाएं। और मैं दिखाती हूँ, मैंने जगह जगह लगा रखा है इसको, टेरिस पे भी है। और ये देखिए अरिका पाम के पॉट में भी मैंने छोटी सी कटिंग लगा दी थी, तो ये देखिए ये भी कितना बड़ा हो गया है और बहुत जल्दी फैलने वाला प्लांट है। नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा वंडरिंग जू है। और इसके भी नोड एरिया में आप देखिए एरियल रूट जो होते हैं वो निकले होते हैं और इसको भी बहुत इजीली ग्रो किया जा सकता है कटिंग से। और इसका कलर देखिए ऊपर की ओर और नीचे की ओर दो कलर में होते हैं। और ये भी हैंगिंग बास्केट में बहुत खूबसूरत लुक देता है। बिगनर बड़ी आसानी से इस प्लांट से अपनी गार्डनिंग की शुरुआत कर सकते हैं, छोटे बच्चे भी इसको लगा सकते हैं। बहुत सुंदर दिखने वाला प्लांट होता है। नेक्स्ट जो प्लांट है वो मनी प्लांट है। ये कॉमन प्लांट होता है, सभी के घरों में प्रायः आपको इसकी जो कॉमन वैरायटी है वो देखने को मिल ही जाती है। और इसके भी जो नोड एरिया होते हैं पत्तों के पास, वो वहाँ से जड़ निकली होती है, एरियल रूट रहते हैं इसमें भी, तो इसको भी बहुत आसानी से कटिंग से लगाया जा सकता है। बहुत सुंदर प्लांट, इंडोर चलने वाला प्लांट, पानी में भी बहुत अच्छे से चलने वाला प्लांट होता है, तो इसको भी आप ज़रूर लगाएं।
और हैंगिंग बास्केट के लिए तो परफेक्ट प्लांट है ही ये। देख रहे हैं फ्रेंड्स, बहुत सुंदर। ये कॉमन वैरायटी है, यहाँ पर जो ग्रीन वाला आप देख रहे हैं और ये जो देख रहे हैं वो मार्बल क्वीन मनी प्लांट है। नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा वो रियो का प्लांट है, जिसे बोट लिली भी कहा जाता है। बहुत ज़्यादा पुराना होने पर इसमें फ्लावरिंग भी होती है वाइट कलर की बोट के शेप में, और इसकी भी प्रोपोगेशन बहुत इजीली कटिंग से हो जाती है। नए नए प्लांट्स नीचे से निकलते रहते हैं, उसको आप तोड़ लीजिए और मिट्टी में दबा दीजिए तो आपका नया प्लांट तैयार हो जाएगा। ये भी हैंगिंग बास्केट में बहुत सुंदर लुक देता है। और ये देख रहे हैं वो वेरीगेटेड रियो का प्लांट है। देख सकते हैं यहाँ से नीचे से बहुत सारे प्लांट मल्टीप्लाई होते रहते हैं। उसी में से आप एक प्लांट को निकाल लीजिए, तोड़ लीजिए कटिंग और लगा दीजिए तो आपका नया प्लांट रेडी हो जाएगा। तो इसको भी छोटा बच्चा लगा सकता है, बहुत इजी टू ग्रो प्लांट होता है, ये देख सकते हैं। ज़्यादा केयर की भी इसको ज़रूरत नहीं होती, बस नीचे इसके जो पत्ते सूखते जाते हैं उसको आप साफ़ करते रहिए तो फिर इसमें फंगस वगैरह नहीं लगता और ये बहुत अच्छे से चलता है। नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा सिंघोनियम का है। सिंघोनियम में आपको बहुत सारी वैरायटी मिलेगी और इसके भी नीचे से प्लांट मल्टीप्लाई होते रहते हैं, उसको आप तोड़ लीजिए कटिंग करके और मिट्टी में दबा दीजिए तो आपका नया प्लांट बन जाता है। प्लांट बहुत पुराना जब जैसे हो जाता है, ज़्यादा पुराना, तो उसमें भी एरियल रूट निकलते हैं इसके सिंघोनियम में, जो बड़ा वाला वैरायटी का जो प्लांट होता है उसमें, और उसका भी आप, उसको भी आप कटिंग से बहुत इजीली ग्रो कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा फाइलोडेंड्रन है, ये देखिए इसमें भी बहुत सारी वैरायटी आपको देखने को मिलेंगी और ये भी इजी टू ग्रो प्लांट होता है। देख रहे हैं फ्रेंड्स, इसके नीचे हर स्टेम में एक एक रूट्स यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे, पत्तों के पास रूट्स दिखाई दे रहे होंगे। तो एक पत्ता और रूट्स को आप कट करके मिट्टी में डाल देंगे तो आपका नया प्लांट रेडी हो जाएगा। बहुत खूबसूरत लुक देने वाला प्लांट होता है, इजी टू ग्रो। तो बिगनर इस प्लांट से भी अपनी गार्डनिंग की शुरुआत कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा स्वीट पोटैटो वाइन है। इसमें भी आपको तीन चार वैरायटी देखने को मिलेगी, एक ग्रीन और एक पर्पल, और आजकल तो वेरीगेटेड स्वीट पोटैटो वाइन का प्लांट भी आ रहा है नर्सरी में, और इसकी प्रोपोगेशन भी कटिंग से बहुत इजीली हो जाती है। सिंपल आप नोड एरिया के पास का पत्ता कट कर लें और मिट्टी में दबा दें तो आपका प्लांट तैयार हो जाएगा। बहुत सुंदर रहता है ये, और इसको भी आप हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। और जगह-जगह मैंने लगा रखा है, यहाँ पर भी आप देख रहे हैं एक गमले में, कोलियस के गमले में मैंने दबा दिया था तो वो भी ग्रो हो गया है बढ़िया से। और मैं आपको इसके एरियल रूट दिखाती हूँ। ये देख रहे हैं नोड एरिया के पास एक पत्ता जहाँ से निकलता है वहाँ नीचे इसके रूट्स रहते हैं और उसी को आप कट करके दबा दीजिए तो आपका प्लांट तैयार हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए मैंने हैंगिंग बास्केट में भी लगा रखा है, काफ़ी लंबा सा हो गया है। ये देख रहे हैं, देख रहे हैं फ्रेंड्स, बहुत सुंदर। तो इसको भी आप ज़रूर लगाएँ। नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा क्लिपिंग चार्ली का, ये भी बहुत इजी टू ग्रो प्लांट होता है। छोटी सी कटिंग आप इसकी भी लगा देंगे, नोड एरिया को दबा देंगे तो ये प्लांट आपका तैयार हो जाएगा। हैंगिंग बास्केट के लिए परफेक्ट। और धूप में नहीं रखना है इस प्लांट को, शेड एरिया में रखें जहाँ ब्राइट लाइट मिलती हो, तो यह प्लांट बहुत अच्छे से ग्रीन लुक देता है। और ये जो देख रहे हैं वो मेरे टेरिस पे रखा हुआ है, इसलिए इसकी पत्तियाँ थोड़ी सी आपको बर्न लग रही होंगी। ये देख रहे हैं, ये भी टेरिस पे ही लगा हुआ है। और यदि आप इसको इंडोर रखते हैं जहाँ ब्राइट लाइट आती है तो वो ये बहुत खूबसूरत ग्रीन लुक देता है। नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा पर्पल हार्ट का है। ये भी हैंगिंग बास्केट के लिए परफेक्ट प्लांट होता है, कटिंग से बहुत इजीली ग्रो होता है। अभी तो मैंने इसको कट कर दिया है, बहुत लंबे लंबे से ब्रांच इसके हो गए थे। और नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा लालसा का है, इसको लाल बादशाह भी बोलते हैं और इसको हैज के लिए यूज़ किया जाता है, आपने पार्क वगैरह में देखा होगा। और इसकी भी छोटी सी छोटी कटिंग आप लगा सकते हैं और जो बड़ी आसानी से लग जाती है। तो ये प्लांट भी आप ज़रूर लगाएं, हैंगिंग बास्केट में भी बहुत अच्छा लुक देता है ये। देख रहे हैं फ्रेंड्स, बहुत खूबसूरत पत्ते होते हैं इसके और इसको भी आप ज़रूर लगाएं। टीप वाली कटिंग आप दबा दें मिट्टी में, सिंपल नोड एरिया को, दो तीन नोड एरिया को आप दबा दें तो आपका प्लांट तैयार हो जाएगा। और इसके पत्ते बहुत खूबसूरत होते हैं। और यदि आप इसको मनी प्लांट है जैसे वाइट कलर का पत्ता वाला, उसके साथ यदि इस प्लांट को कॉम्बिनेशन करके लगाएंगे तो वो बहुत सुंदर लगेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये एक पॉट आप लाल सा रख दीजिए, एक प्लांट पॉट आप कोई दूसरा प्लांट रख दीजिए, ऐसे लाइन से यदि रखेंगे तो बहुत सुंदर लगेगा। नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा मिंट का है, पुदीना का प्लांट है ये, इसको भी आप बड़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट है ये, इसका नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, ये भी बहुत सुंदर लगता है और इजीली कटिंग से ग्रो हो जाता है। ये प्लांट फ्लावरिंग प्लांट है, इसको धूप चाहिए तो धूप वाले एरिया में आप रख सकते हैं इसको भी। और नेक्स्ट है हमारा पान का प्लांट, पान को भी आप बहुत इजीली ग्रो कर सकते हैं कटिंग से। और इसके भी नोड एरिया में एरियल रूट होते हैं, बस उसको कट करके आप मिट्टी में दबा दें, आपका जो प्लांट है वो तैयार हो जाएगा। और ये भी हैंगिंग बास्केट में बहुत सुंदर लगता है।
नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा, ये देखिए नाइन ओ क्लाक का है, कॉस्मास भी बोलते हैं, ये देसी वैरायटी है। अब तो बारिश में हमारा हाइब्रिड वैरायटी ख़राब हो गया है। और नेक्स्ट है ये पर्सलेन, ये दोनों को भी आप हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। इजी टू ग्रो प्लांट होता है, छोटी सी छोटी कटिंग भी इनकी चल जाती है। और नेक्स्ट जो लास्ट नंबर पर मेरा जो प्लांट है वो हमारा अजवाइन का है। एक्चुअली ये खाने वाला अजवाइन का प्लांट नहीं है, लेकिन इसके जो प्लांट से अजवाइन की खुशबू आती है लीव से, इसलिए इसे कॉमन भाषा में अजवाइन का प्लांट कहा जाता है। तो इसको भी आप बहुत इजीली कटिंग के माध्यम से ग्रो कर सकते हैं। तो आज मैं यही सारी सारे प्लांट्स आपसे शेयर करने वाली थी। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगली वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए happy gardening, bye, thank you.